हाँ जी, good morning. Parishkar classes Sardarshahar के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज है 29 जनवरी, तो हम इस वीडियो में 29 जनवरी से रिलेटेड जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को अंत तक जरूर देखना और अंत में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। और अगर आप अपने परिष्कार से इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और टेलीग्राम पेज से जुड़ना चाहते हो तो टेलीग्राम की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और इंस्टाग्राम का नाम मैंने मेंशन कर रखा है। अगर ऐसे भी आप नहीं हो तो आप वीडियो देख रहे हो, चैनल के अबाउट में जाइए, अबाउट में आपको इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम सबकी लिंक है वो मिल जाएगी, वहाँ आप क्लिक करोगे तो डायरेक्ट वहाँ पर पहुँच जाओगे। तो चलिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करिएगा। अब हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अपन ने कल क्या पढ़ा उसके बारे में फटाफट रिवीजन देख लेते हैं। आईएएफ की झांकी का हिस्सा कौन बनी है? तो शिवांगी सिंह बनी है, ये दूसरी महिला है। किस राज्य की सरकार द्वारा सैन्य स्कूल की स्थापना की जाएगी? तो कर्नाटक। राष्ट्रपति द्वारा कितने लोगों को वीरता पुरस्कार दिया गया? तो तीन सौ चौरासी लोगों। हिमाचल प्रदेश राज्य का स्थापना दिवस 25 जनवरी को मनाया गया और भारत का पहला ग्रिफिन इनोवेशन सेंटर केरल को मिला है। सीमा सड़क संगठन के 10 कर्मियों के पहली बार प्रशासन प्रमाण पत्र है वो लद्दाख के द्वारा दिया जाएगा। आयशा मलिक है वो पाकिस्तान की पहली महिला न्यायाधीश बनी है। परम विशिष्ट सेवा पदक से नीरज चोपड़ा जी को सम्मानित किया गया है। वीरता के लिए पुलिस पदक की सर्वाधिक संख्या है वो जम्मू कश्मीर में सम्मानित की गई है। दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर मेटा बनाएगा, मार्क जुकरबर्ग की कंपनी है ये। ICC men's T twenty cricket of the year कौन बना है? तो मोहम्मद रिजवान बने हैं। और रिलायंस जियो बीपी के द्वारा है वो दिल्ली में है वो सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग हब है बनाया जा रहा है। ICC emerging men's cricket of the year ये कौन बने हैं? तो माने मान्यमन मैलान बनी है और दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी है। भारत के पहले, भारत ने पहले chief of defence staff CDS Bipin Rawat ji का कौन सा पुरस्कार मिला है उन्हें? तो पद्म विभूषण पुरस्कार मिला है मरणोपरांत। और किस राज्य में आईआईटी गुवाहाटी से विकसित ड्रोन का गणतंत्र दिवस में ड्रोन शो किया गया? तो असम में। और अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस 27 जनवरी को मनाया गया। और हाल ही में जय भीम और मरक्का मूवी है, इन्हें ऑस्कर के 2022 के लिए नामित किया गया है। 27 जनवरी को पहले भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी नरेंद्र मोदी जी करेंगे। इसमें 5 देश है वो शामिल होंगे।
छत्तीसगढ़ राज्य ने प्रत्येक जिले में महिला सुरक्षा सेल स्थापित करने की घोषणा की है। आंध्र प्रदेश सरकार ने तेरह नए जिलों के गठन की मंजूरी दी है। भारत ने इजराइल देश के साथ तीस वर्षों के संबंध को चिन्हित करने के लिए स्मारक लोगो विकसित किया है। भारतीय नौसेना द्वारा कौन सा विमान बत्तीस वर्षों के बाद सेवामुक्त हुआ है? तो खुकरी विमान है, सेवामुक्त हुआ है। अब अपन आज का पहला क्वेश्चन है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। वन्य रामगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य को किस राज्य के चौथे बाघ अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया जाएगा? तो रामगढ़, ये आप नाम सुनने पर अंदाज़ा लगा सकते हो ये कहाँ पर है। तो रामगढ़ विषधारी, इसका पूरा नाम रामगढ़ विषधारी है, जो बावनवां टाइगर रिजर्व है, ये अपने राजस्थान में है। तो इसका सही आंसर है वो राजस्थान है। तो राजस्थान के चौथे बाघ अभ्यारण्य के रूप में इसे अधिसूचित किया जाएगा। अब राजस्थान के बारे में करंट में क्या कुछ घटनाएं हुई उनके बारे में डिस्कस करते हैं। खादी के कपड़ों से बना दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज कहाँ प्रदर्शित किया गया है? तो जैसलमेर में प्रदर्शित किया गया है। ये अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान राज्य सरकार ने उड़ान योजना स्टार्ट की है। बीएसएफ द्वारा अभी सर्द हवा ऑपरेशन स्टार्ट किया गया है और राज्य सरकार ने प्रशासन गांवों के संग अभियान शुरू किया है। और इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना, भारत का पहला अंगदान स्मारक जयपुर में है और स्टैचू ऑफ पीस पाली में है। राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए बैक टू वर्क योजना प्रारंभ की है। एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम योजना, सौ प्रतिशत टीकाकरण करने वाला अपने राजस्थान का कौन सा जिला है? तो प्रतापगढ़ जिला है। याद रखना, प्रतापगढ़ जिला। जल जीवन मिशन के तहत राजस्थान को दस हजार एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। सभी परिवार को औषधि जड़ी बूटी बांटने की घोषणा की गई है। ये अपने राजस्थान के बारे में डिस्कस कर लिया है। राजस्थान की टोटल सीमा कितनी लग है? तो पाँच हज़ार नौ सौ बीस है, जिसमें एक हज़ार सत्तर किसकी है? तो रेड क्लिफ रेखा अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्य चार हज़ार आठ सौ पचास है। वो अंतर्राज्य इसमें सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश की सोलह सौ और सबसे कम पंजाब की है। पंजाब के साथ नवासी किलोमीटर लगती है। तो आप याद रखना, अपन ने इस क्वेश्चन में के बारे में डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, दक्षिणी गुबुआंग किस राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव बना है? तो दक्षिणी गुबुआंग ये गांव का नाम है। ये किस राज्य का है जो खुले में शौच, ओडीएफ, ओडीएफ मतलब खुले में शौच मुक्त प्लस गांव है, वो पहला बना है। तो ये मिजोरम राज्य का है, वो पहला गांव बना है। और इस राज्य का गांव का नाम क्या है? तो एबोक इस गांव का नाम है। क्या है? एबोक। दक्षिणी गुबांग किस राज्य का बना है? तो ये एबोक राज्य नाम है, सॉरी गांव का नाम है। और किस राज्य का है? मिजोरम राज्य का है। ओडीएफ मतलब खुले में शौच मुक्त बना है। इसमें टोटल एक सौ सोलह घर है और छः सौ उनचास लोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, किस राज्य को पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस मिला है? तो ये किस राज्य को पहला मिला है? तो ये केरल राज्य को है।
पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस है वो मिला है। अब केरल के बारे में डिस्कस करते हैं। तो केरल की कैपिटल आप सबको पता है तिरुवनंतपुरम है। और केरल ने आर्ट्स एंड क्राफ्ट विलेज संगठन ने अंतर्राष्ट्रीय क्राफ्ट अवार्ड जीता है और एसडीजी सूचकांक में ये पहले स्थान पर रहा है। भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन फ्री गांव कौन सा है? तो कुबलांगी गांव बना है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुबलांगी गांव है वो केरल में है। 2023 की पहली विश्व बधिर क्रिकेट चैंपियनशिप आयोजित केरल में होगी। तिरंगा पहल के तहत रैपिड स्कैनिंग और पद्म शैली पुरस्कार स्थापित करने की घोषणा की है। भारत का पहला ड्रोन फोरेंसिक अनुसंधान केंद्र खुला है। और पर्यटनम योजना किसके लिए स्टार्ट की गई है? मछुआरों के लिए। तो ये आप अपनी नोटबुक में नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस है वो 26 जनवरी को मनाया गया है। ये गणतंत्र दिवस मनाया गया 26 जनवरी को। और कौन सा था? तो तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस था और 26 जनवरी को ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया गया। अब जनवरी के जितने भी इंपॉर्टेंट डे के क्वेश्चन हैं वो मैंने आपके सामने हैं, वो लिख के दे दिए हैं। और जैसे ही जनवरी कंप्लीट होगी, कंप्लीट पीडीएफ मिलेगी आपको, तो उसमें ये इंपॉर्टेंट डे और इंपॉर्टेंट बुक है ना, उनके नाम है वो आपको इसके साथ मिलेंगे। तो कंप्लीट जनवरी की पीडीएफ है वो पढ़ना ना भूले और अपने दोस्तों के पास शेयर भी जरूर करें। 1 जनवरी को वैश्विक परिवार दिवस, 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस, 5 जनवरी को विश्व पक्षी दिवस, 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस, 9 जनवरी को प्रवासी दिवस, 10 जनवरी को विश्व हिंदी, 11 जनवरी को मानव राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस, 12 जनवरी को राष्ट्रीय जागरूकता दिवस, 14 जनवरी को सशस्त्र बल दिवस और 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस, 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस, 19 जनवरी को तो कोकोबोरोक दिवस त्रिपुरा में मनाया जाता है और 23 जनवरी को पराक्रम दिवस और 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय दिवस, 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कर लेना, यहाँ पे मैं सही करवा दूंगा, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस और 25 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय पर्यटन दिवस, मतदान दिवस, दो दिवस बनाए जाते हैं और 26 जनवरी को आपने क्वेश्चन कर ही लिया, तो ये आप याद रखना, एक दो बार रीडिंग लगाओगे तो याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, औपचारिक रूप से एयर इंडिया किसे सौंपी गई है? तो औपचारिक रूप से है अब एयर इंडिया है वो टाटा सन्स के अधीन हो गई है। किसके अधीन हो गई? अठारह हज़ार करोड़ का ये सौदा हुआ है और अक्टूबर 2021 में ये सौदा हो गया था। अब है वो इसका नाम है चेंज हो जाएगा, एयर इंडिया की जगह अब टाटा नाम है, टाटा सन्स के द्वारा नाम इनका नया दिया जाएगा और जितनी भी लोगो डिजाइनिंग है वो सब है वो चेंज हो जाएगी। तो ये टाटा सन्स को है औपचारिक रूप से एयर इंडिया है वो सौंप दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस देश ने भारत को सभी अनुबंधित एसोल्ट राइफल सौंपी है? तो किस देश ने भारत को सभी अनुबंधित एसोल्ट राइफल सौंपी है? तो ये रूस देश ने सौंपी है। किसने? रूस देश ने सौंपी है। और किसको सौंपी है? तो ये अपने भारत देश को सौंपी है, अनुबंधित एसोल्ट राइफल सौंप दी गई है। अब रूस, तो अपन रूस के बारे में देखते हैं। कैपिटल मॉस्को है। कौन सी है? मॉस्को कैपिटल है। पीएम मिखाइल मिशुस्तिन है, राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन है, मुद्रा रशियन रूबल है।
और भारत और रूस के बीच में इंदिरा एक्सरसाइज होती है। माउंट एल्ब्रस है वो यूरोप का सबसे बड़ा पहाड़ है और उरल का पहाड़ है। और जरकोन मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण है वो हाल ही में रूस के द्वारा किया गया है। ये अपन रूस के बारे में डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और Arcelor Mittal Nippon Steel India द्वारा किस राज्य में एक सौ छियासठ करोड़ रुपए निवेश किए जाएंगे? तो आर्सेलर मित्तल के द्वारा है वो एक सौ छियासठ करोड़ रुपए है वो गुजरात राज्य में निवेश किए जाएंगे। किस राज्य में? गुजरात राज्य में निवेश किए जाएंगे। ये जल जीवन मिशन के तहत और गांधीनगर में ये अन्य परियोजनाएं हैं, सड़क परियोजनाएं हैं, वो परियोजनाएं स्टार्ट की जाएगी और एक सौ छियासठ करोड़ रुपए हैं वो आवंटित किए गए हैं किस राज्य को? गुजरात राज्य को। अब अपन गुजरात के बारे में चर्चा करते हैं। सीएम कौन है? तो भूपेंद्र भाई पटेल है। गवर्नर आचार्य देवव्रत है। कैपिटल गांधीनगर है। सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम है। किसान सूर्योदय योजना, गिरनार रोपवे का उद्घाटन, सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान, सरदार सरोवर बांध, गिरी नेशनल पार्क गुजरात में है और सोमेश्वर व अक्षरधाम मंदिर भी गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में धोस्टली मंकी और स्लंग सांप की 224 नई प्रजाति कहाँ मिली है? तो ये धोस्टली मंकी और स्लंग सांप की 224 नई प्रजाति है वो कहाँ मिली है? तो मेकांग में मिली है। ये कहाँ पर है मेकांग? तो मेकांग म्यांमार में है और वहाँ पर ये नई प्रजाति मिली है। इनकी आंखें हैं वो चौकोर इनकी आंखें हैं और ये लुप्त हो चुकी थी, तो काफ़ी सालों के बाद में है ये वापस कोई प्रजाति है वो मिली है, मेकांग म्यांमार में मिली है। कोई ज्वालामुखी विस्फोट होता है उस पहाड़ के पास में मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अनिल अवचट का निधन हुआ है। अनिल अवचट का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वे लेखक भी थे और सामाजिक कार्यकर्ता भी थे। तो इसका सही आंसर है वो उपरोक्त दोनों, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। ये लेखक किस भाषा में थे? तो ये मराठी भाषा के लेखक थे। किस भाषा के? मराठी भाषा के लेखक थे। और अवचट पुणे में इनका केंद्र भी है। सामाजिक कार्यकर्ता है। इनकी प्रमुख बुक कौन सी है? तो मनसा इसकी बुक इनकी प्रमुख बुक है और स्वतः विषयी और गॉर्ड और ये प्रमुख पुस्तक इनकी काफ़ी चर्चित पुस्तकें है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो, तो इसका सही आंसर है डेनमार्क। डेनमार्क देश है वो सबसे शीर्ष पर रहा है भ्रष्टाचार के मामले में। टोटल 180 देशों की सूची जारी की गई है जिनमें अपने इंडिया है वो 85 स्थान पर है। पहले ये 86 पे था लास्ट ईयर और पाकिस्तान है वो 140वें स्थान पर है। तो देख सकते हो अपना भारत है वो कितना भ्रष्ट है, कितने भ्रष्टाचारी होती है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है।
ओडिशा ओपन का पहला संस्करण कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो ओडिशा ओपन का पहला संस्करण है वो कटक में प्रारंभ हुआ है। कहाँ पर? कटक में है ये प्रारंभ हुआ है। इसमें सौ टूर्नामेंट होंगे और टोटल अठारह देशों के है वो तीन सौ से ज़्यादा शटलर है वो शामिल होंगे। और कटक में कौन से स्टेडियम में होंगे? तो नेहरू इंडोर स्टेडियम में होंगे। किसमें? नेहरू इंडोर स्टेडियम स्टेडियम में होंगे। कटक एक अठारह देश, तीन सौ से ज़्यादा शटलर होंगे और सौ टूर्नामेंट होंगे। ये लास्ट डोज का क्वेश्चन है जिसका काफ़ी लोगों ने सही आंसर दिया, उनका तहे दिल से शुक्रिया। ये आपके लिए छोड़ा गया क्वेश्चन है, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना और जितने फैक्ट बनते हैं उनके बारे में भी डिस्कस करना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करना, और अगर अच्छा ना लगा हो तो अपनी राय है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना, और टेलीग्राम चैनल को पीडीएफ के लिए आप ज्वाइन ज़रूर कर लेना। अब अपन कल मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।